अस्सालाम वुल्वेट्व एपीवन आपके यह वीडियो में हम फाइंड आउट करेंगे परसंटेज जैसे कि हमारे पास में कोशन गिविन है 50% इस कोशन में क्या करना है इस कोशन में करना है कि 180 का 50% कितना होगा वह किस तरह फाइंड आउट करेंगे वह हम इस तरह फाइंड आउट करेंगे कि यहां हमारे पास है 50 और परसंटेज परसंटेज का साइन है इसका मतलब होता है divided by 100 ठीक है उसके बाद हमारे पास यह है और 180 अब हमें इन सारी वैलियोस को एक बसरो से कैंसल करना है अगर यह सेम टेबल से डिवाइड हो रही है तो अकेले वन की वैलियो होती नहीं यह चाहिए लिखना जरूरी नहीं है अब हमारे पास यह उपर किया 5 है और दूसरे यहां पर हमें नजर आज़ा है कि 180 का 50% होगा 90 इसी तरह हमारे पास next question है जो है 90% of 190 190 का 90% कितना होगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे 90 लिखेंगे पहले यहां हमारे पास percentage का साइन है इसका मतलब होता है divided by 100 of 190 ठीक है अब उसी तरह हम क्या करेंगे दुबारा से लिखेंगे 90 upon 100 multiply का साइन 10 and then here we have 190 अब दुबारा साम देखेंगे कि जो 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 वैलिए हमें गुसर से कैंसल होती हुई नजर आती है देखिए यह जीरो से कैंसल हो गया यह वाला जीरो उपर वाले जीरो से कैंसल हो गया अब हमारे पास क्या रहे गया है यहां यहां वान इसकी कोई वैल्यों नहीं यहां 9 है and multiply by 19 यानि कि 9 को मुल्टिप्लाय करना है 19 से वो अगर आमें याद नहीं है 19 का डेबल तो हम रफ़क में भी कर सकते हैं 9 x 9 is 81 का 1 8 carry 9 x 1 is 9 9 plus 8 17 यानि कि हमारा आंसर यहां आ चुका है 171 तो means कि 190 का 190 का 90% है 171 देखा आपने किती जली से हमने जो है वो दोनों की percentages find out कर ली है I hope कि यह वीडियो आपको अच्छे से समझ आई है अगर यह वीडियो को पसंद आई है तो से लाइक और शेयर जरूर करें हमें यह चानल को भी सब्सक्राइब करें इंचाला बहुत जो मिल